दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। आइए हम पहले एनालिसिस कर लेते हैं अपनी प्रीवियस ट्रेड का और देखते हैं इसके पहले जो मैंने दो स्टॉक बताए थे उन्होंने कैसा परफॉर्म किया। हमारा पहला स्टॉक सन फार्मा का था, इसे बाय करना था 780 पर और शॉर्ट सेल करना था 772 पर। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, यह स्टॉक ओपन हुआ था सात सौ छियासी पॉइंट पाँच पर, यानी कि इस स्टॉक में हमें बाय करने का मौका नहीं मिला, गैप अप ओपनिंग हुई। लेकिन दोस्तों इस स्टॉक में आपको शॉर्ट सेल करने का बहुत ही अच्छा मौका मिला होगा और इस स्टॉक को आपको शॉर्ट सेल करना था सात सौ बहत्तर पर और आपका पहला टारगेट सात सौ उनहत्तर का, दूसरा टारगेट सात सौ छाछठ का था। और अब देखिए इस स्टॉक ने लो मारा था सात सौ साठ का। तो दोस्तों इस तरह से सन फार्मा ने अपने शॉर्ट सेल के दोनों टारगेट को अचीव किया और उसके बाद भी काफ़ी नीचे तक गिरा, सात सौ साठ तक गया। तो उम्मीद है कि इस स्टॉक में आप सभी लोगों ने बहुत ही अच्छा प्रॉफिट बुक किया होगा। और हमारा दूसरा स्टॉक एसबीआई का था, इसे में भी आपको शॉर्ट सेल करने का मौका मिला होगा। इसे शॉर्ट सेल करना था चार सौ बयासी पर और आपका पहला टारगेट चार सौ उन्यासी का था। अब जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, इसमें जो पहली पाँच मिनट की कैंडल थी और दूसरी जो कैंडल थी वही सिर्फ और सिर्फ यानी कि बाइक साइड का इंडिकेट कर रही थी, लेकिन उसके बाद की जितनी कैंडल थी उन सब में आपको शॉर्ट सेल करने के लिए इंडिकेट कर रही थी। तो मैंने आपको पहले भी कई बार अपने वीडियोस में बताया तो बताया है कि ट्रेड डालने के लिए जल्दबाजी मत करिए, जल्दबाजी में ट्रेड मत डालिए, थोड़ा सा टाइम दीजिए। मार्केट ओपन होने के बाद पाँच से दस मिनट का, पंद्रह मिनट का, मैंने तो आपसे ये भी बोला है कि लगभग साढ़े नौ के आसपास कोशिश किया करिए ट्रेड डालने की। तो आप जैसा कि इसकी इस स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, साढ़े नौ की जो कैंडल है यहाँ पे आपको बहुत ही अच्छा मौका था शॉर्ट सेल करने का। इसके बाद इस स्टॉक में आपको बहुत ही अच्छा मौका मिला था अपना प्रॉफिट, पहला प्रॉफिट बुक करने का। तो चलिए दोस्तों आप देख लेते हैं कि आज के लिए मैंने किस स्टॉक को चुना है। आज का हमारा स्टॉक रहेगा bpcl। आप चाहें तो आज की अपनी इंट्राडे की ट्रेड इस स्टॉक में डाल सकते हैं। आप bpcl को बाय कर सकते हैं तीन सौ सत्तानवे पर, पहला टारगेट तीन सौ निन्यानवे, दूसरा टारगेट चार सौ तीन का। लेकिन अगर यही गिरना शुरू होता है तो आप इसे शॉर्ट सेल कर सकते हैं तीन सौ इक्यानवे और पहला टारगेट दो सौ नवासी और दूसरा टारगेट दो सौ छियासी का। और दोस्तों इस स्टॉक में आपका स्टॉप लॉस रहेगा five point S L five point B P C L.
तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अच्छे से ट्रेड डालिए और मार्केट को ऑब्जर्व करते हुए trading करिए। ज़रूरी नहीं है कि आप हर रोज़ trading करें ही। इस चीज़ को आप अपने दिमाग से लगा दीजिए कि intraday में आप हर रोज़ ट्रेड डालेंगे। मैं आपको बहुत पहले से बताता आ रहा हूँ कि no trade is also a trade. इस चीज़ को अगर आप फॉलो करेंगे तो निश्चित तौर पर ही आप लॉस में कम जाएंगे। दोस्तों मार्केट है तो कभी प्रॉफिट कभी लॉस, और ये भी मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। तो लॉस अगर होता है किसी दिन तो उसके चक्कर में आप रिवर्स trading मत करिए, यानी कि एक ट्रेड में लॉस हो गया तो उसके बाद आप लगातार ट्रेड पे ट्रेड मत करते जाइए। उसकी वजह से आपका इतना ज़्यादा लॉस हो सकता है कि आप महीने भर में कवर भी नहीं कर सकते हैं। तो लॉस हो जाए कोई बात नहीं, बंद करके बैठ जाइए, अगले दिन हफ्ते भर में हमने वो लोग वो कवर कर लेंगे। आप इस बात से निश्चिंत रहिए कि अगर एक दिन लॉस हो गया तो वो कवर नहीं होगा, लॉस हुआ है तो वो अगले दिन कवर हो जाएगा या उसके अगले दिन कवर हो जाएगा। आप इस बात से एकदम ही निश्चिंत रहिए कि लॉस कवर नहीं होगा। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें, और वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक भी कर दें। अगर किसी को अपना डीमैट अकाउंट खुलवाना है, अपना या अपनी फैमिली मेम्बर्स का या किसी फ्रेंड का, तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दिया है, आप उस पर क्लिक करके अपना डीमैट अकाउंट खुलवा सकते हैं और अगले दिन से मेरे साथ trading शुरू कर सकते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, कल फिर मुलाकात होगी आप सभी से।